मकर संक्रांती परवी के उसर पर गुरेकनात मंदीर पर लगने वाले मेली को सखुसल संपनी कराने के लिए महानगर में 13 जन्वरी शाम 8 बजी से 16 जन्वरी शाम 8 बजी तक वाहनों का रूट डायवर्जिन किया गया है इसके अलावा 24 जन्वरी को बुड़वा मंगल और 26 जन्वरी को बसंत पंचमी गरतंत दिवस से 5 फरवरी तक रूट डायवर्जिन किया गया है जिसके संबंद में SP ट्रेफिक डॉक्टर महिनरपाल सिंग ने बताया कि महराज गंज फरिंदा पीपी गंज से आने वाले चार पहिया वा रोडवेज ट्रक बस बरगदवा से भगवानपूर स्पोर्स कॉलेज खजांची चौरहा पादरी बजार कवाबाग महदीपूर ह अपने गंतविक योर जाएंगे यातियाति रहा से आने वाले सभी वाहन धरमशाला गंगी दुर्गाबाडी सुभास्चन रुबोस नगर कॉलोनी से ग्रीन सिटी मोड होते हुए अपने गंतविक को जाएंगे जेपी हॉस्पिचल गुरकनात ओवरब्रेस से आने वाले सभी प्रकार के वाहन प्रतिबंधित वा दुर्गाबाडी सुभास्चन रुबोस नगर कॉलोनी से ग्रीन सिटी मॉल होते हुए जाएंगे वही बिहार, बलिया, देवरिया, मुगल सराय, वरांसी, आजमगर, मौ, कुशी नगर एवं जौनपूर से आने वाले वाहन चो गुरकनात मंदिर को जाएंगे उनकी गाड़ी भगवती महिला महा विद्याले परसर में खड़ी होगी शहर छेत्रे से आने वाले शद्धालों के वाहन लाल बहादु शास्ती जूनियर हाई स्कूल गुरकनात पुल के नीचे दुरगाबाडी तिराहे पर खड़ी होगी सूरशकुन कॉलोनी वह उसके आसपास से आने वाले शद्धालों की गाड़िया रामेला मैदान मांसरूवर मंदिर के पास खड़ी होगी जीटी में लगे अधिकारियों एवं कुरमचारियों के वाहन मेवा लाल गुरुकुल स्कूल श्री गुरकनात के चार नंबर के पास खड़े होंगे बहराइस, श्रावस्ती, गोंडा, बलरामपूर, सिधाटनगर, फरिंदा, नेपाल, सौनौली एवं महराजगन से आने वाले वाहन लेबर ती रहा से रामनगर ती रहा तक सड़क के दोनों तरफ खड़े होंगे इस संबंध में गुरकपूर नियों से बात करते हुए S.P. ट्रैफिक डॉक्टर महीन रुपाल सिंग ने कहा और शोले तारीक की शाम को छे बज़े तक जो है यह जारी रहेगा डावर्जन प्लान के अंतरगर बाद से आने वाले हैवी विकल्स पर पूरा रोक है जो नो इंट्री रात को खोलते हैं वो नो इंट्री नहीं खोली जाएगी इसके अत्रिक्त जो जो जोड़वेज की व और जरमचाला की तरफ से आर्पी अफ गराउन पर वो लास इस्टाप वेट पाइंट होगा वहां से आगे बसें और कोई भी वहां जो है नहीं जाएगा आटो और इरिक्षा भी इस नोजी के जोन में आर्पी अफ गराउन से लेके इंडिस्ट्रियल मौन तक स्कॉलेज कोगवाग मोहिद्दी पोर होते हुए चाहिए इंवेश्टिसन जाना हो अच्पा देवरिया जाना हो अपने गंदब के लिए प्रस्तान करेंगे इसी प्रिकार लखनों संतकवीर नगर बनारस वडल गंग की तरफ से आने वाले वहां बारा बारा कालेशा और चंगल कोडिया होते हुए फोर लेन के मार्धन से बाइपास होंगे और सहर के अंदर रामनीला वैदाम वसूर्पुत रहा जशारी बात रहा और हमानपुर चाहरा से मंदि की तरफ जाने वाले सबी प्रिकार के बाहन व्रत्वंदित रहेंगे बी आईपी जिनको पास दिगत की रहे हैं जो मंदिर में इन्वाइटेड हैं उनके आने का रूप धरम थाला गंगे चोरहा सूरट कुंडोवा बिरिज अल्यारी बार रसूलपुर और दसारी बाक्षे होते हुए गुरक्तार मंदिर के गेक नंबर 4 से प्रिवेश करेंग गेवल पास धाल्प भाहां गासu इस पर हमने पारकिंग है पार्किंग में सबसे पहले ब्ल hace रहे रहेटत씨 मेला माविद्याला पार देवरिया ब्यार से आने वाली बसों की पार्किंग की गई है इसके बाहर आर्पिय ग्राउंड पर्क और वीलर्स की पार्किंग है गुर। और अर्दुग छेतर से राम नगर ते रहा सड़क के दोनों तरफ शांतिवरम लाम, एवन कुष्टास्रम के पीछे, एवन सिचाईवार कॉलानी, एवन स्प्रिंगा रोड मोड पर सड़क के दोनों तरफ जो भी वहां वैराइफ शिरावस्ति गोंडा वन नामपुर सिदा अगर किसी स्रद्दालों को कोई देखका रासरदा आती है, तो ड्यूटी पर लगे ट्राफिक करने से संबर्ग करें, वो आपको जाने का मार्ग भी बताएंगे और आपके गाहन की पार्किंग का स्थाम भी बताएंगे, सैंक्यू बेरी मुच्ट, जय हैंतु